आतंकियों का सफाया करेगी इजरायली सेना। 18 लाख फिलिस्तीनियों को छोड़ना होगा घर। संघर्ष विराम को लेकर हो सकता है समझौता। इजराइल लगातार फिलिस्तीन पर ताबड़तोड़ हमले करने में जुटा है। इजराइल का सिर्फ एक ही मिशन है, वो है हमास का सफाया करना। इसलिए इजरायली सेना गाजा पर बड़े अटैक कर रहा है। अब आईडीएफ ने लोगों से गाजा पट्टी का वो हिस्सा खाली करने को कहा है जिसे उसने मानवीय क्षेत्र घोषित किया था। आईडीएफ ने कहा कि वह हमास के आतंकियों के खिलाफ एक अभियान शुरू करने की योजना बना रहा है। जो आतंकी इस क्षेत्र में छिपे हैं उन्हें इजरायली सेना मार गिराएगी। सेना के मुताबिक इस क्षेत्र का इस्तेमाल इजराइल की ओर रॉकेट छोड़ने के लिए किया गया है। इस इलाके में मुवासी मानवीय क्षेत्र का पूर्वी हिस्सा शामिल है जो दक्षिणी गाजा पट्टी पर स्थित है। इजरायली सेना ने यह आदेश संघर्ष विराम की मांग को लेकर हो रही गंभीर वार्ता के दौरान दिया है। इजराइल ने कहा था कि उसका अनुमान है कि कम से कम 18 लाख फिलिस्तीनी अब मानवीय क्षेत्र में हैं। उसने भूमध्य सागर के साथ लगते लगभग 14 किलोमीटर की दूरी के हिस्से को मानवीय क्षेत्र घोषित किया था। संयुक्त राष्ट्र संघ का कहना है कि इस क्षेत्र का ज्यादातर इलाका अब अस्थायी शिविरों से घिरा हुआ है। यहाँ साफ सफाई तथा चिकित्सा सुविधाओं का अभाव है। अमेरिका और इजरायली अधिकारियों ने उम्मीद जताई है कि संघर्ष विराम को लेकर एक समझौता हो सकता है। 25 जुलाई को वार्ता जारी रखने के लिए एक वार्ता दल को भेजा जाएगा। बता दें कि मिस्र, कतर और अमेरिका इजराइल और हमास का चरणबद्ध तरीके से संघर्ष विराम समझौता करने पर जोर दे रहे हैं।